तो friends welcome back to my channel तो आपने बेगन की सबजी कई बार खाये होंगे बट जो तरीका आज मैं आपको बेगन मसाला बनाने का बताऊंगा friends इस तरीके से आप कभी अपने घर पे या अपने रेश्टोरेंट में बेगन मसाला बनाऊंगे तो खाने में बहुती ज़्यादा टेश्टी ब थो लेंगे उसी के साथ हमने लिए पैज और टोमेटो तो हम पैज को चौप कर लेंगे और टोमेटो का पेश्ट बना लेंगे तो दीखिए हम सबसे पहले बेगन को अच्छी तरह कैसे धो लेंगे तो इसके पूरा हम एड कर लेंगे थोड़ा पानी और इसको अच्छी त इसके बाद हम ओईल को अच्छे से हीट होने देंगे उसके बाद हम इसके अंदर एड़ कर लेंगे बेगन तो बेगन का आपको पास से 6 मिनिट तक अच्छी तरह कैसे सेलो फ्राय करना है आप इसको डी फ्राय भी कर सकते हो देखे तो इसी परकार से आपको इनको अच्छी तरह किसे फ्राय करना है बिल्कुल पचास प्रसंटे तक अच्छे तरह किस इनको पका लेना है ह। इसके बाद हम इसके अंदर एड़ nep कर लेंगे थोड़ी हल्टी परवडर थोड़ा देगी मिर्च पाउडर इससे काफी अच्छा कलर आता है और काफी अच्छा टीष्ट आता है तो आप इसमें नहीं डालना चाहते हो तो आप इसको स्कीब भी कर सकते हो देखे तो इसी परकार से आपको इनको अच्छी तरह कैसे मिक्स कर लेना है और बिल्कुल पाच मेंड तक अच्छी तरह किसे उनको पका लेना है तो देखे फ्रेंड्स यह हमारा बेगन अच्छी तरह किसे पक चुक है तो हम इसको एक प्लेट में निकाल देंगे तो हम ऐई कुकिंग ओयल का यूच करने वाले इसके अंदर हम एड़ कर लेंगे 2-3 तेज़ पत्ता और तेज़ पत्ता को अच्छी तरह किसे भून लेंगे इसके बाद हम इसके अंदर एड़ कर लेंगे थोड़ी राई और धोड़ा हुल जीरा और इनको बिल्कुल अच्ची तरह कैसे ट्रेक ने देंगे, ताकि इनका जो tatsächlich है, बिल्कुल अच्ची तरह कैसे एक्टिबेट हो जाए, इसके बाद हम इसके अंदर एड़कर लेंगे, चोप पैच तो पैच को बिल्कुल आपको fine-shop कर लेना है, बिल्कुल इसी परकार से, और बिल्कुल इनको अच्छी तरह किसे golden to brown होने तक पका लेना है तो लगभग आपको इसमें 10 मिनिट लग सकते दीखिए तो हमारा oil बिल्कुल अच्छी तरह किसे उपर आ चुका है मतलब हमारे patch बिल्कुल 80% तक पक चुके इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे थोड़ा नमक और कस्तूरी मेती तो आपके पास कस्तूरी मेती अवेलबल नहीं ही तो आप इसको skip कर सकते हो इसके बाद इनको अच्छी तरह किसे mix कर लेना है इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे थोड़ी healthy powder इससे काफी चक कलर आता है हमारे सबजी में और इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे ginger garlic paste और इनको बिल्कुल अच्छी तरह किसे 2 मिनिट तक पकने देना है इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे देगी मिर्च पाउडर इससे काफी चक कलर आता है और थोड़ी लाल मिर्च पाउडर तो आप इसको test के recording ले सकते हो इसके बाद धनिया पाउडर थोड़ा जीरा पाउडर और इनको बिल्कुल अच्छी तरके से हम मिक्स कर लेंगे देखिए तो आपको मसालों को नीचे लगने नहीं देना है इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे tomato paste और tomato paste को फिल्कुल आपको तीन से चान मिंट तक अच्छे तरके सी पकने देना है दिखिए तो यह हमारे तीन चार मिंट में हमारे tomato अच्छे तरके सी पक चुके है इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे थोड़ा पानी तो आप अपने पानी को अपने बेगं के quantity की हिसाब से ले सकते हो इसके बाद हम इसके अंदर add कर लेंगे थोड़ा नमक और हम इसमें बेगं को add कर लेंगे और बिल्कुल इसको अच्छे तरके सी mix करके अच्छे तरके सी पकने देंगे तो आपको ग्रेवे को बिल्कुल ठीकी रखना है दीखिए बिल्कुल इसी पारकार से आपको इनको अच्छे तरके सी पका लेना है तो आपके पास fresh कटा धनिया है तो आप इसके उपर डाल सकते हो इससे काफे चफ लेवर आता है प्रिकल इनको पाच मिल तक अच्छे तरके सी पका लेना है तो ये देखिए ये हमारा बेगन मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है धाबा श्टेल तो इस सबजी बिल्कुल मटन और चीकन को अच्छे तरके से फेल कर देंगी फ्रेंड्स बिल्कुल इसी प्रकार से आपको बादा लिला है तो आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होंगा तो हमारा वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ठैंक्स पर वाचिंग तो मिलते हैं हमारे अगली रेस्पी में